पूरा मामला है उन्नाव के सुमेरपुर ब्लोक के जंगल बुज़र्ग गाम का जहां कि प्राइमरी विध्यालिय में दिपांशु चोधरी नाम के हेड मास्टर हैं मास्टर साहब सरकारी नोकरी करते हैं लेकिन नोकरी से ज़्यादा इनको राजनीती में दिल्चस्पी है अजबात का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि मास्टर साहब ने अपनी माता और पिता दोनों को शेतर से बीटी सी का चुनाव लड़ाया और अपने प्रचार साम अपने देख रहे हैं महीं बीते दिनों कुछ लोगों ने नोकरी के नाम पर वसूली के भी मास्टर साहब पर आरोप लगाये थे लेकिन रात और रात बयान बदल जाने की कारण उन पर कार्रवाई नहीं की जा सकी अब देखना यह होगा कि बीसे साहब भी कोई